Hello guys, welcome to my channel maths radiation. Hello students, आज के वीडियो में देखने वाले हैं exercise 8.1 को आगे बढ़ाएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन से स्टार्ट करना है, सिक्स तक का हमने डिस्कशन कर लिया है। अगर आपका वहाँ तक का कंप्लीट नहीं हुआ है तो ये वीडियो में कुछ समझ नहीं आएगा, तो पहले आगे का वीडियो देख लो, आपको प्लेलिस्ट में से मिल जाएगा। क्वेश्चन कुछ ऐसा पूछा है, देखो कि find the area of smaller part of the circle x square plus y square is equal to a square cut off by the line x is equal to a by root two. देखना ये है कि आप इसका ड्राइंग जो है वो सही से बना पा रहे हो कि नहीं। तो देखो, सबसे पहली ज़रूरी बात कि एक तो सर्कल होना चाहिए जो परफेक्ट बनना चाहिए। आप यहाँ पे मेरे से थोड़ा नहीं बन रहा है, बट हाँ ये बन गया अब, ठीक है। अब ये जो सर्कल बनाया है उसमें आपको एक लाइन भी ड्रॉ करनी है जो उन्होंने बोला है कि x is equal to में ए बाई टू वाली लाइन है। ये मेरा सर्कल ड्रॉ हो गया। क्यों मैंने ऐसा ड्रॉ किया, ये क्वेश्चन किसी को भी अगर हो रहा है तो मैं बोल दूँ उसको कि जब भी आपका सर्कल जो है x square plus y square is equal to a square has centre, इसका सेंटर क्या रहेगा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो एंड रेडियस क्या रहेगी, रेडियस इज इक्वल टू में ए रहेगा। तो डेफिनेटली मैं ये बोल सकता हूँ कि this point should be a a comma zero, this point should be zero comma a. बाकी के पॉइंट आप चारों के चारों बता सकते हो, बराबर। ये माइनस ए कॉमा ज़ीरो होगा इस साइड, और इस साइड जो नीचे है वो होगा ज़ीरो कॉमा माइनस ए। हमें उसका कोई काम है नहीं। आपको ये बोला गया है कि find the area of the smaller part of the circle this and cut off by the line x is equal to a by root two. मैं आपको ये बोलना चाहूँगा अभी कि मुझे x is equal to में a by रूट टू वाली लाइन ड्रॉ करनी है। तो कहाँ पर ड्रॉ करनी है ना, उसके लिए पहले देखो x is equal to a by two जो है ना वो बिल्कुल बीच में आएगा, बिल्कुल बीच में यहाँ पे। आपको ये डिसाइड करना है कि a by टू बड़ा है या a by रूट टू बड़ा है। तो मैं आपको बोल दूं कि a by रूट टू की वैल्यू बड़ी होती है a by टू से। A by root two is greater than a by two. आपको बोल दूं क्योंकि रूट टू की वैल्यू जो है वो टू से छोटी होती है, ये छोटा होता है इसलिए पूरा आंसर बड़ा हो जाएगा, और ये बड़ा होता है इसलिए पूरा आंसर छोटा हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा ध्यान से बैठ के सोचिएगा क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये पता नहीं होता है कि ये क्यों सर कैसे हुआ। डिनोमिनेटर छोटा हो जाएगा तो बड़ी वो वैल्यू जो है खुद वो बड़ी हो जाएगी। तो यहाँ से ये पता चला कि ए बाई रूट टू की वैल्यू, मतलब ए बाई रूट टू अगर ड्रॉ करना है तो मिडल पोर्शन जो है ए बाई टू उससे तो आगे आएगा, मतलब ये मिडल पोर्शन है उससे तो आगे ही ड्रॉ करना पड़ेगा। मतलब मान लो हम यहाँ पे कहीं पे ड्रॉ करते हैं, तो वो लाइन जो है वो कुछ इस तरह से आपको ड्रॉ करनी है, लाइक दिस। ये लाइन जो मैंने ड्रॉ करी है वो है x इज इक्वल टू में ए अपॉन में रूट टू, ठीक है। अब स्मॉलर पोर्शन पूछा है तो भाई हम तो हमें पता ही है कि क्या करना है हमें। स्मॉलर पोर्शन मतलब कि ये हिस्सा आपको, एक मिनट हम थोड़ा चेंज करके, ये जो हिस्सा यहाँ से आपको दिख रहा है दिस पोर्शन, ये हिस्सा हमें दिखाना है उसको कि हाँ इसका एरिया कितना होता है वो हमें फाइंड करके उनको देना है, ठीक है। तो उसमें पहली चीज़ तो हम वर्टिकल स्ट्रिप लेंगे, ठीक है, ऊपर नीचे दोनों जगह है तो एक का फाइंड करके आपको डबल करना होगा। तो फिर यहाँ पे नाम भी दे देते हैं हम, इसको नाम दे देता हूँ ए बी, ए नहीं बोलेंगे इसको, कुछ और बोलो ना, ओ बी ए, यहाँ पे सी। तो आपको यहाँ पे ये लिखना है कि area covered by the curve, मतलब area bounded by the circle, area bounded by the circle and a line, कौन सी लाइन है हमारे पास, x इज इक्वल टू में ए बाई रूट टू। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि area of O B A C O, बराबर। आपको कर्व देखना है यहाँ से, देखो अच्छे से तो पता चल जाएगा, ओ बी ए सी ओ। तो उसका एरिया निकालना है तो आपको मैं यहाँ पे ये बोल दूँ कि आपको ये टू टाइम्स करना है। पहले तो टू मल्टीप्लाई ज़ीरो से लेके लिमिट कहाँ तक की लगानी है वो बहुत ज़रूरी है। लिमिट आप लगाओगे x की और वो होगी ए अपॉन रूट टू से लेके ये लाइन, ये लाइन जो है वो x is equal to A वाली है, बराबर। ओके, तो यहाँ पे मैं लिमिट चेंज कर लेता हूँ, देख लो। मतलब ये क्या रहेगा, देखो ध्यान से कि ये ए अपॉन में रूट टू और ये ए, और यहाँ पे आपको y इंटू डी एक्स लिखना है, बराबर। Two multiply a upon root two से लेके ए, और ये y कोऑर्डिनेट होना चाहिए किसके कारण, सर्कल के कारण। तो सर्कल आपका x square plus y square is equal to A square है, तो y square is equal to क्या हो जाएगा, A square minus x square. तो y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root A square minus x square. यहाँ पे मैं बना लेता हूँ अंडर रूट में A square minus x square into का डी एक्स, ठीक है। चलो आगे देखते हैं इसको।
इसका इंटीग्रेशन आपको पता है, आ, ये हो जाएगा x by two under root a square minus x square plus a square by two sine inverse a x by a, sine inverse x by a. ये पूरा जो भी है उसके आगे टू लगेगा और लिमिट लगेगी ए बाई रूट टू से लेकर के ए। चलो तो फाइनली हम इसको ये टू बाहर रखते हैं, पहले इसके अंदर लिख ए की वैल्यू डाल देते तो a by two under root a square minus a square plus a square by two sine inverse a upon a, ठीक है, माइनस में माइनस में ए बाई रूट टू, तो ये a by two root two under root a square minus a square by two, आप ध्यान से देखना ए बाई रूट टू का स्क्वायर किया है मैंने यहाँ पे, plus a square by two sine inverse x की जगह पे ए बाई रूट टू, तो a by root two multiply a यहाँ पे ए ऐसे, ठीक है, इस टाइप से कुछ आएगा। और ये मैं ब्रैकेट में वो टाइप का कर देता हूँ। चलो आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि कौन सी वैल्यू कैसी है। ये टू तो बाहर है ही, पहले ये हिस्सा पूरा ज़ीरो हो जाएगा, तो ये ज़ीरो प्लस ये बचेगा क्या यहाँ पे a square by two into sine inverse one की वैल्यू हो जाती है पाई बाई टू, तो ये इतना हिस्सा बचा, माइनस यहाँ पे क्या बचता है a by two root two, देखना ध्यान से, a by two root two multiply, क्या मैं ये पूरा स्क्वायर रूट है two a square minus a square के हिसाब से यहाँ पे लिखूँ ए स्क्वायर बाई टू, आप लोग समझ गए होंगे। ये ए स्क्वायर बाई टू, ये a a cancel, sine inverse one by root two हो जाता है pi by two, pi by four sorry, ठीक है, ऐसे। तो ये हमारे पास टू ब्रैकेट के अंदर a square pi by four minus यहाँ पे क्या बचा है ए मल्टीप्लाई ए अपॉन में four root two a square pi upon में एट, ठीक है, और वो भी माइनस, बिकॉज वो ब्रैकेट ओपन होने से उसको भी माइनस लगेगा, ठीक है। चलिए तो अगर हम इन दोनों का देखें तो वो बचेगा टू बाहर, a square pi by eight ही बचेगा, minus a square by four root two हो जाएगा। आप चाहो तो ए स्क्वायर कॉमन निकाल सकते हो, नीचे से एक काम करो टू अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो a square pi by eight multiply two minus a square by two multiply two four root two, ये टू टू कट यहाँ पे फोर हो जाएगा। अब आप क्या करोगे, ऊपर आपके ऊपर से जो है ए स्क्वायर मैंने कॉमन निकाला, फिर ए स्क्वायर कॉमन निकालने पर आपको टू रूट टू है तो सिर्फ कहीं पे फोर इसका एलसीएम आएगा तो रूट टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और वो रूट टू से मल्टीप्लाई ऊपर करना पड़ेगा, तो ये पाई माइनस सिर्फ root two divided by four, ऐसा आंसर हो सकता है इसका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये जो आंसर आया है वो आंसर आपको स्क्वायर यूनिट में लिखना है, this is in square unit. आगे बढ़ते हैं, इसको नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर है eight. Find the area between x is equal to y square and x is equal to four. एक मिनट, एरिया फाइंड करने को नहीं बोला है, ये बोला है कि the area between x is equal to y square and x is equal to four is divided in two equal parts by the line x is equal to a and find the value of a. चलो तो यहाँ पे मैं आपको फिगर बना देता हूँ पहले तो। X is equal to y square की जो डायग्राम है वो कुछ इस तरह से आएगी, मैं इसको ऐसे बना लेता हूँ, ठीक है। आपको पता ही होना चाहिए कि x is equal to y square वाली जो पैराबोला है वो इस तरह से होनी चाहिए। फिर आपको एक लाइन दी गई है that is x is equal to four, ये मैंने बना दिया x is equal to में फोर। एक कोई और लाइन होगी बीच में जो कि होती है x is equal to a, ये लाइन कौन सी है, x is equal to a. आपको ये बोला गया है कि दो इक्वल हिस्से हो रहे एरिया के, मतलब अगर मैं बोलूँ यहाँ पे तो समझो कि ये पूरा हिस्सा जो है वो ए वन है और ये हिस्सा जो है वो ए टू है, दोनों इक्वल है। तो वो इक्वल है तो आपको ए की वैल्यू फाइंड करनी है। मैं यहाँ पे पॉइंट्स के नाम दे देता हूँ, ये ओ है, ये ए है, ये बी है, सी है, ये डी है, बीच में मैंने लिखा है एम और ये लिखा है एन, राइट। एन की वैल्यू हो जाती है फोर कॉमा ज़ीरो और एम की वैल्यू हो जाती है ए कॉमा ज़ीरो। तो हमें लिखना क्या है वो समझो। From the figure it is clear that that area of, देखो एरिया कौन सा, O A B O is equal to area of, कौन सा है, देखो ओ ए बी ओ, मतलब ये ए वन वाला हिस्सा जो है वो ए सी बी, मतलब ये किससे हो जाएगा, ए सी डी बी ए, इसके इक्वल हो जाएगा। बट इसका भी एरिया आपको पता है कि ये ऊपर का ही हम देखेंगे सिर्फ, और ऊपर का जो है उसमें वर्टिकल स्ट्रिप लेंगे तो लिमिट ज़ीरो से लेकर के ज़ीरो से लेके ए तक की आएगी और इसमें लिमिट आएगी ए से लेकर के फोर तक की। तो यहाँ पे मैं टू मल्टीप्लाई लिख रहा हूँ area of Therefore की साइन करनी पड़ेगी यहाँ पे आपको। Area of O A M O is equal to two multiply area of first को, इसमें कौन सा है, ए सी एन एम ए। चलो तो ये यहाँ से हो जाएगा देयरफॉर टू मल्टीप्लाई इंटीग्रेशन ज़ीरो से लेके ए, ध्यान से देखना ये पूरा पहला हिस्सा जो है वो बराबर ज़ीरो से लेके ए, इसमें आपको y इंटू डी एक्स लिखना है इज इक्वल टू, यहाँ पे भी टू मल्टीप्लाई ज़ीरो से लेके ए नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा ए से लेके फोर, और यहाँ पे भी y इंटू डी एक्स लिखना है। दोनों में y की वैल्यू जो है वो कर्व से ही रिलेटेड है, कर्व से ही एंड हो रही है, बिकॉज देखो इसका अपर पॉइंट यहाँ पे और यहाँ पे अपर पॉइंट देखोगे तो कर्व से एंड हो रहा है, नीचे का जो है वो लाइन एक्सिस से है तो वो हम कंसिडर नहीं करते। तो इस बार क्या होगा यहाँ पे कि टू टू कट हो जाएगा, ठीक है, और ये आगे बढ़ेगा तो ज़ीरो से ए, वाई की वैल्यू लिखनी है आपको, आपके पास कर्व कुछ ऐसा है y square is equal to x, तो y इज इक्वल टू आपको क्या मिल जाएगा रूट एक्स, तो यहाँ पे डाल दो root x into d x is equal to ये यहाँ पे ए से लेके four root x into d x, ठीक है। चलो रूट एक्स को क्या लिख सकते हो आप, रूट थ्री बाई टू, मतलब कि x की वैल्यू हो जाएगी थ्री बाई टू, ये टू बाई थ्री आगे, और इसके अंदर लिमिट देनी है आपको ज़ीरो से लेके a is equal to same यहाँ पे टू बाई थ्री आगे, x की पावर थ्री बाई टू और इसकी लिमिट लगानी है ए से लेकर के फोर। तो ये आप कैंसिल कर सकते हो, ये two by three two by three दोनों कैंसिल, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री बाई टू है ना, तो यहाँ पे आप लिमिट डाल दो इसको, देयरफॉर ए की power three by two minus zero, zero की पावर थ्री बाई टू, वो ज़ीरो ही होगा बट फिर भी लिख लेते हैं। चलो फोर की power three by two minus a की पावर थ्री बाई टू, आप जानते हो कि ये ए की पावर थ्री बाई टू इधर आएगी तो टू टाइम्स ए की पावर थ्री बाई टू हो जाएगी, यहाँ पे मिलेगा फोर टाइम फोर की पावर थ्री बाई टू। तो इधर से काम क्या हो जाएगा आगे देखो, ये इसको सिंप्लीफाई करें अगर तो टू ए की पावर थ्री बाई टू इसका हो जाएगा एट बराबर, और ए की power three by two is equal to eight divided by two, A की power three by two is equal to four. तो यहाँ से अगर मुझे ए चाहिए तो उस साइड मुझे टू बाई थ्री पावर लगानी पड़ेगी, बराबर है। तो ये ए इज इक्वल टू फोर की पावर टू बाई थ्री।
ठीक है, तो ये आंसर है, वो उन्होंने वही पूछा था कि what is the value of a. Clear. चलो क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है that is a very important question, because वो आपको थोड़ा यूनिक सा क्वेश्चन है मोड वाला, और इसमें आपका ग्राफिकल नॉलेज भी चेक होगा। Find the area of the region bounded by the parabola y is equal to x square and y is equal to mod x. आपको मैं याद दिला दूं कि y is equal to mod x वाली वैल्यू जो है वो ग्राफ जो है वो आपको पता होना चाहिए, क्लियरली पता होना चाहिए, अदरवाइज़ आपसे काम होगा नहीं है। आपको पता है कि पैराबोला ये जो है आ, कौन सा है, y is equal to x square, वो कुछ इस टाइप से आएगा पैराबोला लाइक दिस, ये पैराबोला है। और इसमें जो मोड x का ग्राफ है वो v आता है, आपको पता होना चाहिए ये ऐसे कुछ, बराबर। तो मैं आपको ये भी बता दूं कि ये लाइन जो है, ये line y is equal to x रहती है, ये line y is equal to minus x रहती है, तो इससे आपको दोनों इंटरसेक्शन पॉइंट मिल जाएंगे अच्छे से। और ये ज़ीरो कॉमा ज़ीरो तो है ही, और ऊपर से ये जो कर्व है वो है y is equal to x square, बराबर। पॉइंट यहाँ पे आप ये ओ दे दो, इसको, इसको ए दे दो, इसको बी दे दो, फाइंड करना है आपको। और एरिया कौन सा फाइंड करना है वो पहले ज़रूरी है, वो जानना ज़रूरी है। ये वाला एरिया हमें फाइंड करना है, और ये दोनों साइड सिमेट्रिक है, तो सिमेट्रिक है तो एक का मल्टीप्लाई एक का फाइंड करके दूसरा जो है वो मल्टीप्लाई कर लोगे आप तो भी चलेगा। मैं यहाँ पे जो बोल रहा हूँ वो ध्यान से समझना आप, कि यहाँ पे आपको ये लिखना है कि figure shows in figure, okay, in figure shaded region, shaded portion shows the area bounded by y is equal to x square and y is equal to mod x। दूसरी चीज़, आपको इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड करने हैं दोनों के, तो हम यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं कि intersection point, intersecting points of y is equal to x square and y is equal to x। पहला मैं x वाला फाइंड करता हूँ बिकॉज राइट साइड जो मिलेगा मुझे वो x वाला ही मिलेगा, यहाँ पे दो लाइन इंटरसेक्ट कर रही है तो, तो वो बहुत ईजी हो जाएगा। y की जगह पे आप x डाल दो तो x is equal to x square, मतलब कि x square minus x is equal to zero, मतलब कि x bracket x minus one is equal to zero. तो एक तो x की वैल्यू ज़ीरो मिलेगी, x की वैल्यू ज़ीरो एंड दूसरी x की वैल्यू वन मिलेगी, ठीक है। सिमिलरली आप y is equal to, हाँ सिमिलरली यहाँ पे लिख दो कि similarly Similarly y is equal to x square, मतलब यहाँ पे लिखना है similarly solving y is equal to x square and y is equal to minus x, you will get x is equal to 0 and x is equal to minus 1। मतलब कि इंटरसेक्शन पॉइंट जो है वो a और b क्या हो जाएंगे, intersecting points, intersecting points are A जो है वो हो जाएगा वन कॉमा वन, बी जो है वो हो जाएगा minus one comma one and C जो है वो, ओ जो है वो तो ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है ही। आपको यहाँ से ये भी ढूंढना है कि अगर x is equal to zero and one है तो y is equal to x के हिसाब से put x is equal to zero in y is equal to x, तो आपको y is equal to one मिल जाएगा। And put x is equal to one in y is equal to x, तो आपको y is equal to one मिल जाएगा। मैंने ये क्या किया, यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा। तो पॉइंट आपके ये इसके हिसाब से हो जाएंगे, बराबर। तो मतलब जो आपको यहाँ पे शो भी करने हैं, तो मैं फिगर में दिखा देता हूँ। इंटरसेक्शन पॉइंट ये वन कॉमा वन हो जाएगा, ये माइनस वन कॉमा वन हो जाएगा, और ये ओ जो है वो भी इंटरसेक्शन पॉइंट है, वो भी ओ ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। अब आपको इसमें वर्टिकल स्ट्रिप देखनी है, ये स्ट्रिप, ठीक है। तो इसमें हायर पॉइंट जो है वो P है, लोअर पॉइंट जो है वो Q है, और ये जो रीजन है O A O P A Q O, वो रीजन जो है पूरा उसका एरिया निकाल के डबल करना है। लिमिट आपको देखना है क्या ले रहा हूँ मैं, यहाँ पे ध्यान से समझना। एरिया ऑफ टोटल एरिया ऐसे करके लिखते हैं हम, total area is equal to two multiply area of O P A Q O, O P A Q O, तो ये टू इंटीग्रेशन में यहाँ पे y जो coordinate y into D x लिखते हैं ना, उसमें आपको दो कोऑर्डिनेट लिखने पड़ेंगे, y coordinate of y coordinate of P से लेके क्या करना है, minus y coordinate of, of Q. Reason भी आपको पता है, बिकॉज आपका जो एरिया है वर्टिकल स्ट्रिप है वो दो जगह पे बाउंड हो रही है। ऊपर जो बाउंड हो रही है वो लाइन के थ्रू हो रही है P, और नीचे जो बाउंड हो रही है वो कर्व के थ्रू हो रही है, मतलब कर्व से हो रही है। तो दोनों में y कोऑर्डिनेट आपको अलग-अलग लिखने पड़ेंगे। आप आई होप मैं आपको समझा पा रहा हूँ। ये P जो है वो एंड हो रहा है लाइन से, Q जो है वो एंड हो रहा है, मतलब वो कौन सी लाइन पे है ऐसा समझो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। Q जो है वो कर्व पे है, जब P जो है वो लाइन पे है।
तो यहाँ से लिमिट आपको लिखनी है ज़ीरो से लेके वन, लिमिट तो एक्स की देंगे हम, जो कि ये यहाँ पे ज़ीरो है और यहाँ पे वन है, बराबर, x is equal to one. तो उसी हिसाब से आपको सॉल्व करना है इसको। टू मैंने क्यों लगाया है आगे, वो आपको पता है कि ऐसा सेम सिमेट्रिक रीजन उस साइड भी है। ज़ीरो से one, y coordinate of P जो है वो लाइन के हिसाब से आएगा, मतलब कि y is equal to x, तो वहाँ पे वैल्यू हो जाएगी x into d x minus, यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी, अच्छा ये हो सके तो डी एक्स को बाहर रखो, तो देखो ये डी एक्स को मैंने बाहर रखा तो ये x फिर माइनस, यहाँ पे वैल्यू किसके हिसाब से आनी चाहिए हमारे पास, y square is equal to x या x is equal to y square, ऐसा कुछ है, x is equal to y square है, तो y is equal to आपको रूट एक्स मिलेगा, तो ये हो जाएगा मेरा रूट एक्स इंटू का डी एक्स। अच्छा दोनों का सेपरेटली आप कर सकते हो, this is x square by two minus this is x power three by two और टू बाई थ्री आगे मल्टी, मतलब इसकी रेंज जो है वो ज़ीरो से वन है, राइट। चलिए अब इसको देख लीजिए ध्यान से, ये टू यहाँ पर है, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ वन लगा रहा हूँ, तो वन बाई टू हो जाएगा माइनस कि और वन लगाओ तो वन बाई टू वन ही हो जाएगा वो, बट ये टू बाई थ्री बच रहा है, ऐसे करके लिखो माइनस में यहाँ पे ये ज़ीरो माइनस ज़ीरो, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा है टू मल्टीप्लाई, ये थ्री यहाँ पे लगा दो, थ्री माइनस फोर, मेरे हिसाब से सही है या गलत है पता नहीं क्या हो रहा है, अपॉन में सिक्स, राइट। तो ये two multiply minus one by six, जो भी एरिया आया है अभी आपका वो पॉजिटिव होना चाहिए, जबकि यहाँ पे हमारा एरिया जो है वो नेगेटिव आ रहा है। फिर भी हम एक बार देख लेते हैं, ऊपर जो है वो हमने y is equal to x लगाया है, नीचे y is equal to x square, अच्छा कर्व जो है y is equal to x square ही है, तो ये गलती करी है, बराबर। Y is equal to x square है तो मैंने कर्व ही गलत लिख दिया है, आप उसको ध्यान से देखो। यहाँ पे कर्व रूट एक्स नहीं होगा, y is equal to x square है, तो ये एक्स स्क्वायर है यहाँ पे, बराबर। अब इसके हिसाब से यहाँ पे चेंज हो जाएगा सारा, ये हिस्सा पूरा चेंज हो जाएगा, which is nothing but x cube by three. तो उसके हिसाब से एक्स क्यूब बाई थ्री के हिसाब से ये वन बाई थ्री होना चाहिए, this is one by three, और बाकी हिस्सा तो बराबर ही है। तो वो वन बाई थ्री है तो ये मतलब हो जाएगा आपके पास वन बाई का सिक्स, बिकॉज ये three minus two divided by six, तो one by six, one by six multiply two that is one by three, ये two multiply one by six, this is nothing but one by three square unit, right. तो ध्यान रखना है, हल्का सा भी गलती करोगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। मेरा वो थोड़ा ऊपर चला गया था कर्व वाला, तो मैंने देखा नहीं कि प्रॉपर इक्वेशन है क्या, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दैट इज़ क्वेश्चन नंबर कौन सा है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर टेन। यस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाने चाहिए, राइट, बिकॉज इसमें आपका सारा नॉलेज जो है लाइंस का, कर्व्स का, वो सारा नॉलेज यूज़ होगा। देखो सबसे पहले y is x x square is equal to four y वाला जो पैराबोला है वो ड्रॉ कर लेते हैं, फिर लाइन का सोचेंगे कि लाइन है क्या, कहाँ आएगी, क्या होगा वगैरह वगैरह। This is x square is equal to four a like this, ऐसा कुछ होगा, बराबर। चलो ये x square is equal to four y का पैराबोला हो गया। अब लाइन ड्रॉ करने के लिए बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पे समझनी है आपको। देखो फोर वाई माइनस टू, मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने आपको बताया था कि स्लोप अगर पॉजिटिव है, एम अगर पॉजिटिव है तो इंक्लिनेशन होगा इस तरह का, एम अगर नेगेटिव है तो इंक्लिनेशन होगा इस तरह का, ठीक है। तो मैं सबसे पहले इसको है ना y is equal to m x plus c वाले फॉर्म में कन्वर्ट करता हूँ, जहाँ पे m जो है वो क्या है, स्लोप है, और c जो है वो क्या है पता है, वो y इंटरसेप्ट है, वो आपको ढूंढना है। Y इंटरसेप्ट मतलब जब लाइन y एक्सिस को काटेगी तो कहाँ पे इंटरसेक्ट करेगी, y इंटरसेप्ट, राइट। मैं जो बोला उसको ध्यान से रिवाइज करना। Y is y intercept का मतलब है कि जब लाइन y एक्सिस को काटती है तो कौन से पॉइंट पे कट करेगी, राइट। तो इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये four y is equal to x plus two हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये y is equal to x by four plus two by four हो जाएगा, तो यहाँ से ये x by four plus one by two हो जाएगा, ठीक है। फिर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि comparing with, comparing with y is equal to m x plus c, तो आपको मिलेगा क्या, y is equal to m x पर m x plus c से, तो m आपको मिल जाएगा one by four which is m is positive. M कैसा है, पॉजिटिव, मतलब इंक्लिनेशन पता चल गया कि इंक्लिनेशन इसका जो आएगा वो इस तरह से आएगा। ये कहीं पे लिखना नहीं है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ। ये जो नीचे लिखा ना m is equal to positive, ये नहीं लिखना है। फिर यहाँ पे y इंटरसेप्ट की वैल्यू, y इंटरसेप्ट की वैल्यू कितनी है, c की वैल्यू है one by two. One by two मतलब कि y एक्सिस पे वन बाई टू कहाँ पर है, वहाँ पे वो लाइन काटेगी। तो मैं आपको बोल दूँ कि y is equal to one by two जो है, लेट से वो पॉइंट यहाँ पे है, वहाँ पे ही होगा, ऊपर ही होगा डेफिनेटली, ठीक है। वो पॉइंट वन बाई टू है, वन बाई टू है तो ये लाइन ऐसे जाएगी। देखो इंक्लिनेशन तो ऐसा ही है ना, ऐसे जाएगी ये लाइन, ठीक है। क्लियर हो जाना चाहिए ये कैसे ये हुआ। ये पॉइंट आप लिख सकते हो zero comma one by two, y axis पे है तो ए। अब आपको ये लाइन और कर्व के बीच में जितना एरिया है वो आपको फाइंड करना है, जो मैं आपको यहाँ पे शेड कर देता हूँ। This area, you need to find this area, बराबर। अब इसमें मैं तो लेने वाला हूँ वर्टिकल स्ट्रिप। वर्टिकल स्ट्रिप लेंगे तो अगर ये ऐसा वर्टिकल स्ट्रिप समझ लो कि आपने लिया तो ऊपर का रीजन आपका जो है वो P हो जाए, मतलब P और Q जो है वो एंडेड कहाँ से हो रहा है वो आपको पता चलना चाहिए। ये लाइन जो है वो मेरी x is equal to four y minus two वाली लाइन है, राइट। चलिए, तो दो इंटरसेक्शन पॉइंट तो आपको पता नहीं, पता ही होने चाहिए, सी एंड बी, ये दोनों पॉइंट पता होने चाहिए, तो मैं वो फाइंड कर लेता हूँ सबसे पहले। यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि solving y is equal, sorry, x is equal to four y minus two and, uh, x square is equal to four y, ये दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो x की वैल्यू उसमें डालेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर वाई माइनस टू का square is equal to four y, आपको मिलेगा क्या, sixteen y square minus sixteen y plus four is equal to four y. तो इधर से ये हो जाएगा sixteen y square minus twenty y plus four is equal to zero. Sixteen four ज़ा सिक्सटी फोर होता है, पार्टीशन करके ट्वेंटी लाना है, वही पार्टीशन हो जाएंगे उसके। Sixteen y square minus sixteen y plus minus four y plus four is equal to zero. यहाँ से सिक्सटीन वाई माइनस वन एक ब्रैकेट बनेगा, हम sorry sixteen y minus four एक ब्रैकेट बनेगा और y माइनस वन एक ब्रैकेट मिलेगा, मतलब कि you will get y is equal to one by four और y is equal to one. अब यही वैल्यू आप इक्वेशन वन में रखोगे तो आपको x is equal to one by four पे आपको क्या मिलेगा, जब आप x is equal to one by four रखोगे तो आपको x is equal to minus one मिलेगा and y is equal to one रखने पर x is equal to आपको मिलेगा, अ, फोर माइनस ये टू। तो पॉइंट्स इंटरसेक्शन पॉइंट क्या हो जाएंगे, इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स आर, पहला जो c है ना वो हो जाएगा minus one comma one by four and B जो है वो हो जाएगा टू कॉमा वन, राइट। ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट हो गए ये कर्व के, मतलब c की वैल्यू जो है वो है minus one comma one by two, one by four और ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये टू कॉमा वन। तो आपको लिमिट कौन सी लेनी है, x की लेनी है, चूँकि x is equal to minus one से लेके x is equal to two है, बिकॉज मैंने वर्टिकल स्ट्रिप ली है इसलिए। बट उसमें ध्यान ये रखना है कि दो पॉइंट, अपर पॉइंट और लोअर पॉइंट का एंडिंग जो है वो अलग-अलग कर्व से हो रहा है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, देखो कि area is total area, total bounded area is equal to, यहाँ पे आप लिख सकते हो कि area of, area of C A B Q C, कौन सा पॉइंट लिया, C A B Q C, वापस से ऐसा ऐसा आप लिख सकते हो, ठीक है। तो that is nothing but integration में माइनस वन से वन, माइनस वन से टू, बट यहाँ पे दो हिस्से होने चाहिए। ऊपर का वाई कोऑर्डिनेट जो है यहाँ पे लिखना पड़ेगा y coordinate of P, y coordinate of P minus y coordinate of y coordinate of Q. ये आपको ध्यान से रखना है, ये यहाँ पे डी एक्स हो गया मेरा, ठीक है। अब ये माइनस वन से टू हो गया, यहाँ पे आपको y coordinate of P क्या लिखना है, P का जो y coordinate है ना वो लाइन से बाउंड हो रहा है, लाइन से, तो x is equal to four y minus two के हिसाब से उसकी वैल्यू डालो। तो यहाँ पे आपके पास है x is equal to four y minus two, तो यहाँ से आप four y is equal to x plus two लिख सकते हो, y is equal to क्या लिख सकते हो, x plus two by four, तो यहाँ पे हो जाएगा x plus two by four ऐसा माइनस। दूसरा जो है वो इससे है कि x square is equal to four y, I hope ऐसा ही है, इस बार का वो देख लें, हाँ x square is equal to four y, यहाँ से आपको q का कोऑर्डिनेट मिल जाएगा y is equal to x square by four, तो ये डाल दो x square by four into यहाँ पे डी एक्स भी है, ठीक है। अब ध्यान से इसको सॉल्व करना सेपरेटली। हाँ एक और ऐसा लिख दो आप, वन से two x by four d x plus minus one से टू, माइनस वन से two one by two, two by four one by two हो जाता है बराबर, into d x, minus one से two x square by four into d x. तो इसका तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू होता है तो x square by eight minus one से two plus x by two हो जाएगा सिंपल, माइनस वन से two minus x square by twelve हो जाएगा माइनस वन से टू। थोड़ा और आगे ले जाए इसको, सिंप्लीफाई करें तो ये ऐसा दिखेगा आपको, एक्स स्क्वायर मतलब कि four by eight minus one by eight simple, plus यहाँ पे क्या दिखेगा टू बाई टू मतलब one minus minus plus one by two minus यहाँ पे क्या दिखेगा एक्स का एक्स स्क्वायर, हाँ तो एक्स क्यूब होना चाहिए ना, ये गलती करी है हमने। अच्छा देखो ये एक्स क्यूब बाई थ्री के हिसाब से ट्वेल्व, हाँ एक्स क्यूब है बराबर, तो eight by twelve minus one by twelve, ये कुछ नहीं है फोर बाई, हाँ कोई नहीं चलो एट बाई ट्वेल्व ही रखो तो इजी रहेगा कट करने में बराबर। तो ये हमारे पास हो गया थ्री बाई एट प्लस ये थ्री बाई टू माइनस ये सेवन बाई ट्वेल्व। आप एलसीएम लेंगे ना तो इसका एलसीएम आएगा ट्वेंटी फोर, जो ऊपर जाएगा तो ये थ्री से मल्टीप्लाई तो ये नाइन प्लस यहाँ पे ट्वेल्व से मल्टीप्लाई तो थर्टी सिक्स माइनस टू से मल्टीप्लाई तो फोर्टीन, तो ये आंसर क्या हो जाएगा, thirty six plus nine forty five, forty five में से आपको निकालना है fourteen, which is nothing but ये ऊपर तो ट्वेंटी फोर ही रहेगा, कितना फोर्टी फाइव में से फोर्टीन निकालना है, नहीं ये कुछ गलत हो रहा है इसमें, देखना पड़ेगा अच्छे से इसको। Two by two one minus one plus one by two, एक मिनट हम देख लेते हैं इसको करना क्या है। हम्म, अच्छा यहाँ पे गलती हुई है, ये प्लस हो जाएगा, अब देख लेना माइनस वन का क्यूब माइनस वन होता है तो ये प्लस हो जाएगा, तो उसको मिला करके यहाँ पे आपके पास ये, ये तो माइनस ही रहेगा, ये पूरा माइनस रहेगा, बट वो सेवन की जगह पे नाइन हो जाएगा ऊपर, ठीक है, ये नाइन हो जाएगा, और नाइन टू ज़ा हो जाता है एटीन, तो ये वैल्यू जो है हमारे पास वो हो जाएगी एटीन। ओके, अब करो नाइन प्लस थर्टी सिक्स जो है वो आपका forty five, forty five minus eighteen करोगे तो वो आपको ट्वेंटी सेवन मिलेगा। नाइन, थ्री नाइन ज़ा एंड थ्री एट ज़ा, that means nine by eight square unit, ऐसा कुछ आंसर है इसका, बराबर। अब आपको होमवर्क में क्या करना है वो समझ लो। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है that is for your homework. Question देख लो, इजी क्वेश्चन है, मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। सिंपल सा है, कुछ नहीं है इसमें, एक कर्व दिया है और एक लाइन दी है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। और दो एमसीक्यू दिए हैं इसमें, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व एंड हाँ ये देख लो, एमसीक्यू दिया है कि area lying in the first quadrant bounded by circle and the line x is equal to zero and one. आप फिगर बनाओगे तो कुछ ऐसा बनेगा, ये सर्कल है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही चाहिए आपको, तो ये पॉइंट तो टू कॉमा ज़ीरो हो जाएगा। फिर आपको x is equal to zero और वन के बीच में फर्स्ट क्वाड्रेंट में जितना एरिया है उतना ही चाहिए, राइट। तो ट्राई कर लेना, मिल जाएगा आपको। और उसके बाद वाला जो क्वेश्चन है वो कुछ ऐसा है, कुछ प्रॉब्लम हो रही है इसमें, कोई नहीं, वो क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है। देखो ये हो गया इधर, area bounded by the curve y square is equal to four x and y axis and the line y is equal to three, मतलब ये y square is equal to four x वाला जो है वो कुछ ऐसा कर्व आएगा लाइक दिस, इस टाइप का। अब इसमें आपको y is equal to four वाली line and y axis, y axis y square y is equal to four three वाली लाइन, इसके बीच में जो एरिया कवर्ड हो रहा है वो, मतलब वो आप देखो तो ये ऊपर वाला एरिया होगा, बराबर। इसमें वर्टिकल हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप लेना पड़ेगा आपको, तब जाके, या हॉरिजॉन्टल ले लो या वर्टिकल ले लो तो भी चलेगा। वर्टिकल लेंगे तो थ्री माइनस में क्या करना पड़ेगा, देखो अंदर जो इंटीग्रेशन करना है ना वो मैं बोल रहा हूँ थ्री माइनस, उसके बाद आपको इसके ऊपर से y की वैल्यू निकाल देनी है, राइट, हो जाएगा, ट्राई करना। तो यहाँ तक रखते, ये इतना होमवर्क है, सेंड कर देना। Thank you.
तो गाइज थैंक यू.